असलाम कुछ फ्रेंड्स, Everyday Science YouTube चैनल की एक नई वीडियो में मैं आप लोग को शाम दीद कहता हूं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम 8 क्लास की Math की जो New Book आई जाए उसकी Exercise No.2.1 करना के Complete Solution सीखेंगे तो सबसे पहले हम देखते हैं कि यह जो 2.1 exercise है इसमें उसमें पूछा गया कहता है कि identify each number pattern and complete the sequence जानी कि यह जो एक ना के number pattern दिया हुआ है इसमें जो खाली जगा चोड़ी हुए है इसमें आप लोगोंने मलूम करना है कि कौन से नबर आएंगे तो चलेए हमने कि उनको solve करते हैं पहले सौब करने पहले सौाल के लिएए हैं लिए हमनेی आप पहले तो हमने है, उसके बाद पहरां पर हमारे पोई है फिर दू में पका चॉबीस है। फिर बीस है, और उसके बाद पर पृछ सौला है और यह दो, हम रझे खृणी हूए है, हमने यह न, कि मलूम कर दी है कि ये यहां पर मापकर क्या है, अगर हम देखें, सबसे पहले हम आफ़ाइस है तो अटाइस से जब हम नगर 24 पे गए हैं षुमने चार मैनस कि अब 24 झाक हम 20 में गए हैं फिर 4 मैनस कि इन बेश से जब हम 16 में घए हैं फिर 4 मैनस हुए इसका मतलब ये है कि ये जो नंबर पैटरன है इसमें ना कि जब भी हमने अगला हिंसा कोई लिखना है तो उसमें हमने चार मैनस करके लिखना है जैसे अगर हम पहले की बात करें तो यह मैनस चार करके हमने लिख दिया 28 में से चार करके लिख दिया 24 हो गया दूसरे के बात करें तो फिर मैनस 4 करके लिखा तो हमाई पास 20 हो गया फिर 20 में से मैनस 4 करके लिखा तो हमाई पास 16 हो गया अब इस खाली जग़ा में अगर हम देखें तो इसका मतलब है कि 16 में से मैनस 4 करके लिखेंगे तो 12 आ गया फिर 12 में से भी हमने ना चार पर लिखेंगे तो हमारे पर आठ आ गया अगर हम ये कंप्लीट जो सिक्वेंस है उसे लिखेंगे तो हमारे पर कुछ इस तरह से बन जाएगी 28, 24, 20, 16 और ये तो खाली जगा जो 12 और 28 हो जाएगा तो इस तरीके से आप लोगों ने सारे जो नंबर पैटर्न है उनको सोचना है ये किस तरह से लिखेंगे हुए है तो इसी तरीके से उनने ना जो खाली जगा दी होगी उसे आप लोगों पुल करना है अब नेक्स हाए हैं दूसरे स्वाल पे दूसरे स्वाल में उसने पहले दे दिया उसके बाद टू उसके बाद टू उसके बाद त्री उसके बाद सेवन ये दो खाली जगा और एंड पे हमाँ पर टूटी टू दे दी हैं अब यहां पर अगर देखें तो पहले स्वाल वाला सिस्टम नहीं है हर स्वाल में एक लियादा तरह करना कि पैटर्न होगा तो आप लोगों नहायत मसलिए के द्माग वगरा लगा कि आपने सोचना है कि यह किस तरह का पैटर्न है जैसे यह देखें वन है वन के बाद टू आ गया इसका मतलब है कि one प्लस की इस कि इससे पहले हम में प्लस करें 되는데 फिर 2 प्लस करें, फिर 3 प्लस करें, फिर 4 प्लस करें, फिर 5 प्लस करें, फिर 6 प्लस करें, चले हम देखें, सबसे पहले हमने 6 में करें, प्लस 1 हमने कर दिया, तो 1 प्लस 1 हमारे पर 2 आ गया, उसके बाद फिर ये 2 प्लस 2 हमारे पर 4 आ गया, अब नेक्स ये 4 प्लस 3 तो हमार फिर हमारे पर ł ए फाइध पर सिक्स्टीन प्लस 6 आ गया ग्रम टो यह व werden ढोले प्लस वान किया फिर फिर प्लस दू किया लैसald publica प्लस वोड़िए थे बन जाएग़ अब हम तीसे सॉगर में ये सुड़ीड जाएगे तोदी है अब इसको एगर हम देखें तो ये 77 के बार 66 है 66 के बाद 55 है है इसे oh है 11 मैंस किया हुग है 11 मैशिया न arbitr है तो यह द问 सके रावन करी कर से 77-11 मैंस करें तो 6612nd कि बांगरं लोगई है तो शुट you सी 6 में सेitel धर को यस चांद जा मैंगरी हम कर दो और तो यह दस्वा करें अभी dude 166 में से स्रहाम 12 जो की तरी ऊद्स मेरे मेरे हुआ कि और यहार है ऑप गया और बाकिन करें मIE और वह पर फ्रक्राइब कुमिज यह हम पर शाल हो गया है इस तरीग मेरे हैं पर यह कंपलीच ही ऑप जोड़ी तरी 50 ऐखाल जाएंगा चोड़ी अब इसमें अगर हम देखें 50 के बास ऊब इसका मतलब हम ने प्लस 50 किया है इसका मतलब इस यह जो सीक्वेंस जा रही है ना यह प्लस 50 कि जा रही है जब आप आपनों के पास एक दो नंबर्स आ जाएंगी ना तो उससे फिर आप अब next फिर हम हमारे पर ये जो खाली जगह है इसमें 150 में 50 हम प्लस करेंगे 200 आजएगा अब 200 में हम तबारा से 50 प्लस करें तो 250 आजएगा अब 250 में 550 प्लस करें तो हमारे पर 300 आजएगा 300 में 550 प्लस करेंगे 350 आजएगा 350 में 350 प्लस करेंगे तो ये 400 आ जागा इस तरीके से हमारे पास ये भी एक स्मेंस बढ़ देगा है नेक्स पांचमें स्वाल पे आएं तो पांचमें स्वाल में उसने ना तो पहले दो एक खल जगा छोड़ दिया उसके बार ये भी खल जगा छोड़ दिया और बीच में कुछ नंबर दी है अब ये देखिएँएуем के बाँ है 81 281 के बाद है 243 अगर इस पर अगर हम कौर करें ये 27 जो है इसको हमारे पास ना के इससे 3 से μεल्टिप्लई करें तो 501 को सिफ 2 से मल्टिप्लाई करें हमारे पास 243 आता है इसा मतलब है इसमें हर नए नमब लाने के लिए उसने 3 से कि यह क्या करते हैं कि हम सबसे पहले ना इसको देखते हैं तो यह 27 को जब हमने 3 से मल्टिप्लाइब किया तो आ गया जागा अब हमें 243 को 3 से मल्टिप्लाइब करें अब 729 को फिर 3 से मल्टिप्लाइब करें तो यह वाले खाल जगा भी हमार पूर हो जाएगी यह हमार पास आजाएगा जी 2187 अब नेक्स आएं इन दो उनों के उसमें से भी पहले सबसे हम चले इसको देख लें इसको हमने ना कि 3 को करें तो यह हमार पर 9 आजाएगी और 9 को 3 से मल्टिप्लाइब करें तो वह हमारे 27 भी आ रहा है अब नेक्स यह बच गया तो यहां पर हमारे पस ना के 1 आना चाहिए तो कि 1 को हम 3 से मल्टिप्लाइब करेंगे तो यह 3 आएगा यह इस तरीके से हमने इस वाली जगा में 1 तो इस तरीके से यह भी हमारे सीक्वेंस बन गी इस तरीके से इसे भी आप लों लिख लेना है अब ने लास वाल आ गया थी लास वाल में अगर हम देखें तो 11 है 17 है 27 है 41 है 51 है बाग की सारा चोड़ा हो इसको अगर हम देखें तो फार एंपर 11 और यह 17 बन रहा है तो यह प्लस 6 होके बन रहा है यह प्लस 7 होके बन रहा है यह खलदगा चोड़ दी आपके 41 तो इसको हम ने चले एंड से ना कि सोचना शुरू करें तो यह मसलिन के एक जाज सीक्वेंस में रहा है तो इसके बाद यह 7 है इसमें 8 आजएगा इसमें 9 आ जाजएगा इसमें 10 आ हम किया करते हैं कि यहार St हम4 1 में से जब मैनस 9 करते हैं तो हमें पर 32 आ जाएते हैं अब इनक्स पिर हम नहीं है जाने मैंनस 8 करते हैं हमेरे सिचिया आजते हैं, नेक्स फिर हम ना कि मैनस 7 करते हैं, 17 आजते हैं, मैनस 6 करते हैं, 11 आजते हैं, मैनस 6 के बाद फिर मैनस 5 आएगा, तो इसमें से मैनस 5 करेंगे, तो मैनस 6 आजएगा, और इसमें से फिर मैनस 5 के बाद मैनस 4 आएगा, इसमें मैनस 4 करेंगे, तो मैनस 2 आजएगा, तो इस तरीके से हमाई पर ये सिक्वेंस भी बन देगी है इस तरीके से आप लोगों के पास कोई भी इस तरह की सिक्वेंस आ सकती है उसको अगर आप लोगों कम्प्लीट करना है तो उसको आप लोगों जो दो ती नमबर दिये होंगे उनके पैटर्न को समझना है चैनल आजमी सब्सक्राइब करें थैंक्स वर वाचिंग अल्ला निगे बार